हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं alika insecticide के बारे में, जो कि बहुत ही पावरफुल Insecticide है। यह एक दो फॉर्मुलेशन के साथ बनाया गया कीटनाशक है। तो डिटेल से वीडियो में जानकारी दी जाएगी इसके मोड ऑफ एक्शन की, इसमें टेक्निकल फॉर्मुलेशन क्या है, ये कौन-कौन सी फसलों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं एवं इसका सही डोज आपको कैसे यूज करना है एवं इसका छिड़काव आपको कैसे तरीके से करना है, तो डिटेल से जानकारी दी जाएगी, वीडियो में एंड तक बने रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसमें टेक्निकल फॉर्मुलेशन की या इसमें कौन-कौन सा कंटेंट आता है। इसमें thiamethoxam 12.6% plus lambdacyhalothrin 9.5% Z C formulation में आता ही है। बात करते हैं इसके मोड ऑफ एक्शन की कि ये फसलों में किस प्रकार से कार्य करता है। तो ये एक broad spectrum systematic plus contact insecticide है, जो फसलों में सिस्टमेटिक तरीके से एवं कॉन्टैक्ट के माध्यम से फसलों में रोगों को नष्ट करता है। यह एक जेड सी फॉर्मुलेशन के साथ तैयार किया गया है। तो इसमें ये जेड सी फॉर्मुलेशन क्या होता है, तो इसके बारे में डिटेल से जानकारी मैं आपको दे दूं कि जेड सी फॉर्मुलेशन में दोनों जो टेक्निकल है उनका छोटे-छोटे कण यानी कैप्सूल में तैयार किया गया है, जो कि फसलों के ऊपर जाते ही पत्तियों एवं फलों पर छोटे-छोटे कैप्सूल उस पर गिर जाते हैं। उसके बाद वो धीरे-धीरे रिलीज होते हैं और उसके बाद लंबे समय तक हमको रिजल्ट देखने को मिलता है। इसके बारे में अगर आपने स्प्रे कर लिया है तो उसके बाद आपको कम से कम 15 से 20 दिन तक आपका इसमें रिजल्ट देखने को मिलेगा। बात करते हैं कौन-कौन से इंसेक्ट या कीटों को कंट्रोल करता है, तो ये मुख्य रूप से दो भागों को कंट्रोल करता है कीटों के। एक तो होते हैं रस सूचक कीट, जो कि रस चूसने का काम करते हैं फसलों में, एवं दूसरे भाग की बात की जाए तो दूसरे होते हैं फलों को चबाने वाले। तो दोनों को एकदम 100% ये कंट्रोल करता है। बात करते हैं कौन-कौन से कीटों को कंट्रोल करता है, तो ये मुख्य रूप से बॉलवर्म, एफिड्स, पत्ता मरोड़, जो कि पत्ता मरोड़ पत्ता मरोड़ देता है, जैसे मिर्च का हो, टमाटर का हो, बहुत सारे फसलों में पत्ता मरोड़ रोग हो जाता है, बहुत ही, जिसको वायरल अटैक भी बोलते हैं लोग, तो उन सभी को भी कंट्रोल करता है। एवं सफ़ेद मक्खी, जो कि वाइट फ्लाई बहुत नुकसान करती है, उसको 100% ये कंट्रोल करता है। इसमें दो टेक्निकल होने के कारण ये बहुत ही इसका तगड़ा रिजल्ट देखने को मिलता है। एवं ये थ्रिप्स को अच्छे से कंट्रोल कर लेता है, लाल चिट्टी को कंट्रोल कर लेता है, माइल्स बग्स को कंट्रोल कर लेता है, इल्ली को कंट्रोल कर लेता है, धान में जितने भी गंदी बग वगैरह होते हैं उन सभी को कंट्रोल कर लेता है, अनार में तितली को कंट्रोल कर लेता है, एवं फल छेदक को कंट्रोल कर लेता है, जो फलों पर छेद करके चला जाता है उसको कंट्रोल कर लेता है, एवं तना छेदक जो कि तने पे छेद करता है उसको भी कंट्रोल कर लेता है।
इसका डिटेल से बात करें तो ये सभी कीटों को कंट्रोल कर लेता है। अगर इस लिस्ट में जिसका नाम नहीं आया उस कीट को भी ये कंट्रोल करेगा। इसमें दो टेक्निकल है, इसके कारण ये एक अलग काम करता है, दूसरा अलग काम करता है, दोनों मिल गए तो पूरा हंड्रेड परसेंट कार्य करता है। बात करते हैं कौन कौन से फसलों में आप इसका उपयोग बेझिझक कर सकते हैं। तो आप मुख्य रूप से टमाटर, मिर्च, खीरा, बैंगन, कपास, धान, लौकी, मटर, अनार, सोयाबीन एवं अन्य सभी प्रकार की बागवानी एवं सब्जी वर्गीय फसलों में आप इसका उपयोग बेझिझक कर सकते हैं एवं हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। बात करते हैं इसके डोज की कि आपको इसका सही डोज कैसे रखना है ताकि आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिले, क्योंकि बहुत सारे किसान भाइयों को कोई भी insecticide या फंगिसाइड का सही रिजल्ट देखने को नहीं मिलता। उसका कारण भी एक मैं आपको बता दूं कि उसका मुख्य कारण होता है या तो आप इसका उपयोग करते हो उस टाइम आप इसका डोज गलत रख देते हो। इसका उपयोग आपको पर एम एल पर लीटर रखना है और आप आधा एम एल रख लेते हैं, तभी इसका रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो हमेशा से ये ध्यान रखें कि इसका डोज आपको सही एकदम फिक्स डोज रखना है। जो कंपनी या डॉक्टर बताते वही डोज आपको रखना है ताकि आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो इसका सही डोज है एक एम एल पर लीटर। आपको पर लीटर पानी में, एक लीटर पानी में एक एम एल रखना है। अगर पंद्रह लीटर की पंप या टंकी से आप स्प्रे करते हो तो उसमें पंद्रह एम एल इसका डोज रखना है। और अगर आप ज़्यादा फसल है आपकी और अगर आप 200 लीटर ड्रम के माध्यम से स्प्रे करते हैं तो उसमें आपको 200 लीटर पानी में 200 एम एल रखना है। ये एक इसका फिक्स डोज है, आपको पूरा डोज रखना है तभी आपको इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। बात करते हैं इसके प्राइस की कि मार्केट में आपको किस प्राइस से ये अवेलेबल हो जाएगा। तो ये मार्केट में आपको समथिंग 80 एम एल का पैक 200 से 250 रुपये में अवेलेबल हो जाएगा। अगर मार्केट की बात की जाए तो अलग-अलग रेट हो जाता है, कहीं पे पचास रुपये कम हो जाते हैं तो कहीं पे पचास रुपये ज़्यादा हो जाते हैं। तो इसलिए आप मार्केट में ये एवरेज 200 से 250 रुपये में 80 एम एल का पैक आपको मार्केट में मिल जाएगा। बात करते हैं इसका सही उपयोग एवं सावधानियाँ क्या-क्या आपको रखनी है। तो पहली सावधानी, आपको हमेशा स्प्रे करने से पहले अपने हाथों में ग्लव्स, चेहरे पर मास्क एवं चश्मे डाल के यूज़ करना, क्योंकि इसमें दो टेक्निकल है और बहुत ही ये खतरनाक टेक्निकल है। अगर आपकी स्किन पे ये टच हो गया तो आपकी स्किन उधर से जलने लगेगी एवं उधर से आपको जलन महसूस होने लगेगी। तो हमेशा पूरी सेफ्टी के साथ स्प्रे करना।
एवं दूसरी बात, इसके साथ आप क्या-क्या मिला सकते हैं, तो मुख्य रूप से आप इसके साथ एक कोई भी फंगिसाइड मिला सकते हैं एवं बेहतर रिजल्ट के लिए आप इसके साथ चिपको यानी स्प्रेडर स्टिकर मिला सकते हैं। इसके अलावा आप उसको कुछ नहीं मिलाने की ज़रूरत है, आप सिर्फ फंगस के लिए फंगिसाइड एवं बेहतर रिजल्ट के लिए स्प्रेडर मिला सकते हैं। इसके अलावा आपको उसके साथ कुछ नहीं मिलाना है। तो यह थी alika insecticide के बारे में डिटेल से जानकारी। कैसी लगी आपको comment करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद किसान मित्रों।